हलो एण फिलकम फ्रेंट्स, हमारे एक व्यूवर है जिनका कहना है कि जब भी वो रिषिट पाउचर या पेमेंट पाउचर में एंट्री पाउच कर रहे हैं то कैस का लेजर गायव है उसमें से, तो कब गायव हो जाएगा और और कब आएगा आएगा, जलिए बात कर लेता है सही से entry pass करना सिखाता हूँ देखिए सबसे पहले क्या नाय टैली प्राइम उपन कर लिया यह नई company है Manoj Private Limited तो इसी में हम काम करेंगे और पहली entry pass करवानी है हमें तो यहाँ पर देखिए current date क्या चल रहा है April 2021 चल रहा है इसको हटा देता हूँ यहाँ पर कर देता हूँ 14 2020 क्योंकि financial year भी हमारा 2020 ही है इसी वज़न से इसको 14 2020 करना जरूरी है ठीक है तो जब 14 2020 कर देंगे तब कोई दिकत नहीं होगी आपको और आसानी के साथ आप entry pass कर पाएंगे ठीक है तो यहाँ कर देंगे एक चार 2020 और एंटर पेस करेंगे तो यह एंटर होई नहीं रहा है अब एक बार company की स्तिती देखते है कि company में हमारा क्या इसाब किताब बना हुए ठीक है तो company को alter करने के लिए आप company पर जाएंगे और यहाँ से alter कर लेंगे तो आप देखेंगे कि company में भी हमारा जो है यह देखिए एक अपरेल 2020 हो गया है यहाँ पर books beginning from एक अपरेल 2020 ही है ठीक है अब financial year की बाप करते है company तो हमारा सही है company हमने देख लिया यह problem बहुत लोग को आती है तो यहाँ पर आप cable जो है alt f2 करेंगे तो यह आजाएगा तो आप देखिए period जो है आपका यहाँ पर गड़ण है तो यहाँ पर लगाए एक चार 2020 और यहाँ पर दिया हुआ है टू अब यहाँ पर आजाएगा अपने आप देखिए अब entry कैसे पास करनी है समझ लीजी द्यान से बाउचर में जाएगा आगए बाउचर में अब यहाँ यहाँ पर मैंने capital पहले से बना है crash और profit and loss दोनों का लेजर पहले से बना होता है इसको बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है यहाँ पर आते हैं देखिए capital account under capital account डला है मैंने group का सई selection बहुत जलूरी है अगर group का गलत selection करेंगे तो आपका काम गरबण हो जाएगा और वो चीजे नहीं आएगे तो यह इस तरीके से मैंने बनाया है अब यहाँ पर वापीस से चलते हैं कहां receipt voucher में अगर आपको कुछ cash receive कराना है तो capital account को हमेशा credit मे रखिएगा यह CR आ रहा है CR का मतलब होता है credit तो आपको credit में ही रखना है capital account को यहाँ पर रखिए capital account और यहाँ पर कुछ पैसे receive करा दीजिए जैसे कि 70,000 रुपे मैं receive करा रहा हूँ ठीक है नीचे cash automatically आएगा ठीक है cash का लेजर बनाने की जरुवत नहीं पड़ती है ठीक ह बाहर आता हूँ बाहर आने के बद करना क्या है आपको देखिए यह तो हो गया काम अब हमको payment भी करना है तो payment कब करेंगे जब हम purchase करेंगे तो purchase voucher में जाने के लिए अपना इन प्रेस कर दीजिए यहाँ पर आजिए supplier का invoice number डाला हमने enterprise किया और यहाँ पर एक April के ही date में च जाता है यह ठीक है enterprise कर दीए अब यहाँ पर देखिए पार्टी अकाउंट निम में कोई अगर अपने laser नहीं बनाया होगा तो यहाँ cash दिखेगा को ठीक है कि आप cash में purchasing कर रहे हैं cash में purchasing करेंगे तो payment करने की जरूबत नहीं लेकिन अगर आप party के थूदारी का माल purchase नाम आएगा यह बत ध्यां दिजिएगा तो यहाँ पर आये अब यहाँ पर कर देता हूं ठीक है अब पुनीत कर दिया मैंने और यहां पर पुनीत सी कर देता हूं तागी आपको पता लगदार है कि यह credit party है यहाँ पर आ गये और यहाँ पर इसको डालेंगे किस ग्रूप प्रेस करके इसको भी accept कराईए इसको भी accept कराईए यहाँ पर आएगा purchase account का laser अंडर purchase account में जाएगा यह बात यहाँ डखेगा ग्रूप का साइज सेलेक्शन बहुत जरूरी है नहीं तो वही case नहीं दिखाई पड़ेगा कभी कभी lasers नहीं दिखाई पड़ेंगे यह सब दिक्कते आएगे तो यह दिखिए purchase account यहाँ पर पी प्रेस कीजेगा तो purchase account शो होगा तो बस purchase account लेकर करके enterprise करते हुए इसको accept करा लिजे यहाँ पर आगया अब यहाँ पर stock item की बारी है बनाने की ठीक है यहाँ पर stock item बनेगा यह लो पैन तो यह अलो पैन का जो है हम एक laser create करते हैं और यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर कर देता हूं मैं नमबर ठीक है तो यहाँ पर लिख दिया मैंने यहाँ नमबर का symbol हो गया यहाँ पर आएंगे फॉर्मल लेम कर देंगे numbers यह कर दिया कर देंगे numbers लिखने के बाद number लिखने के बाद interface कर दीजिया कुछ इस तरीके से और यहाँ पर एंट परेस की जगर तो यह नो यहाँ आ जाएगा numbers आ गया अब यहाँ पर आ गया देंगे यह कुछ इस तरीके से quantity में आपका आ गया अमाली यह 70 पैकेट आपने खरीदे एक पैकेट पड़ा आपको कितने का एक पैकेट माली यह पड़ा 20 रुपय का खरीद रेट 20 रुपय का पड़ा एंटरफेस किया 14 रुपय यहाँ आ गया अब देखिए ध्यान से यहाँ पर कोई भी अभी GST नहीं लगा रहा हूँ एंटरफेस करता हूँ अब चाहे तो GST भी अब यह एकसेप्ट हो गया ठीकेट अब ध्यांतीजेगा अब जो परषेस किया आप उसको उसके लिए पैमेंट करेंगे ध्यान दीजेगा जब भी परचेस करेंगे तो पैमेंट करेंगे तो यहाँ पर बहार आ जाएле hag troph 하지 किजिए तर यह यह आपका है अगर अगर आपने डेट चेंज कर दिया और आपको यह डेट मालूम हो कि हाँ यही डेट में हमारा जो है एंट्री पास हुआ था तो आप असानी के साथ यह भी कर सकते हैं इक चार दोहजार पीस कर देता हूं तो देखे एंट्री का अयब हो जाएगी यह न अब एक चार दोहजार पीस डेट चेंज किया मैंने अब यहां से बाहर आई यह पार बाहर आगये अब देखिए कहा तो यहां पर जाईए घा कर लेगा तो आपको वह एंट्री नहीं दो चार 2020 जैसे यह ही आप करेंगे आ तो यहां पे देखे पुनीट सी वाला आ गया यह ही था ठेक है अब देखिए इसका हम करेंगे payment कैसे करेंगे payment देखिए यहां से यहां भी प्रेस करेंगे और जाएंगे कहा प्रेस करेंगे तो यहां पर आएगा डेविट ठीक है अब डेविट आ रहा है तो पुनीद जो है अब आप देखिए पुनीद का कितना रुपया बकाया है तो यहां पर आईएगा तो पुनीद C का लेजन लगाईए तो देखिए यहां पर नीचे दिखेगा आपको की 14 रुपय पकाया है तो यहां पर पुनीद डेविट होगा ध्यां दीजेगा पुनीद जो है डेविट होगा यह 14 रुपय कर दिया आपने और यहां पर अपने आप करसर जो है एडवांस अगेंस डेफरेंस पर चला जाएगा ठीक है और वही विल नंबर आपको शो हो ठीक हाँ और एंटर visa करेंगे और को यहां पर क्याश कर देंगी और क्यास करने क्यों इसको एकसेप्ट करा लेंगे अब दुबारा पेवेट करने जाएंगे तो यह चक्कर है इसी वज़ा से यह cash और यह सब दिक्कत आती है तो सही से एक्टम बनाईएगा तो नहीं आएगा दिक्कत ठीक है अब बात कर लेते हैं receipt की ठीक है तो चलिए पर sell कर लेते हैं तब हम receive करेंगे sell करेंगे तब ही तो पैसा receive करेंगे तो यहाँ पर आते हैं यहाँ पर party का name नहीं है ठीक है अगर आप cash कर देंगे तो फिर पैसा दुबारा आपको receive करने के जरुवत नहीं है इसी में आपका हो जाएगा लेकिन हम क्या करते हैं यहाँ पर एक laser create करते हैं राजू d यानि data party राजू data party है तो यह राजू d का एक laser बनाते हैं और इसे डालेंगे sundry data में group का size selection बहुत ज़रूरी है तो यह sundry data में डाल दिया interface करते हुए इसको accept करा लिए यह हो गया accept ठीक है controller press किजिए controller प्रेस कीजिए यहाँ पर आएंगे यहाँ पर कर दीजिए अब sales account का laser तो यह कुकि sell कर रहे है तो sales account का ही laser बनाएँगे वहाँ पर purchase कर न थे सब्सक्रेश्चे अगर रहे थे sundry data हो गए एंटरप्स किजिए अकाउंट दीख भी रहा है ठीक है तो यहाँ पर आजाए और देखिए इसको डाल दिया हमने संड्री डेटर में तब यह नजर कैसे आएगा अभी देखिए जैसे हम एंट्री पास करने जाते हैं अब हम यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर लगा देंगे जैसे हमल यह राजूडी यह तो सही है लेजर तो इसको एंटरफेस करते हैं इसको एपलाई कर देते हैं तो यह अपलाई कर दिया हमने अब यहाँ पर आएंगे तो देखिए यहाँ पर जैसे हम आते हैं तो यहाँ कहेगा कि already exist तो इसी को आपको सुधार करना होगा सुधार करने के लिए कहा जाएंगे सुधार करने के लिए बाहर आ जाएंगे और यहां से चले जाएंगे अल्टर पर तो अल्टर पर जाने के लिए ए प्रेस कर दीजे और यहां से laser पर आ जाईए और हमको इसी को सुधार करना है sales account वाले laser को, एक छोटा सा mistake बहुत ज़्यादा दिक्कत कर सकता है, आपको तो mistake ना करें ध्यार दें, ठीक है, अब यह sales account में जाएगा, बस sales account कर दीगी और आपका काम हो जाएगा, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी, फिर आप असानी से entry pass कर प आप देखें, sales account शोग करने लगा, कोई दिक्कत नहीं है, और हमने लिया था sell of bank, तो वही चीज़ यहाँ पर शोग करेगी, तो कभी भी sales account में laser, जो है, खाते का laser, जो की stock item के खाते का laser है, वो नहीं बनता है, यह याद रखिएगा, 70 में से 60 बेच दिया, ठीक है, यह interface कीजिए, interface कीजिए, accept करा लिए, अब देखिए जहां से, यहाँ पर हमको करना है, इनको payment receive कराना है, तो यह receipt voucher में जाकर entry pass करेंगे, इनके पस पैसा आएगा, तो यह receipt voucher में जाकर के payment को receive करने के कोशिस करेंगे, ठीक है, कौन, राजू, बी, यह data party जो है, यह payment जो है, अ 900 रुपिया दिये, यहाँ करसर अपने आप अगेंस reference पर आजाएगा, और यहाँ पर आएगे, तो यहाँ पर cash आजाएगा, यह देखिए cash का लेजर दिखाए को रड़ा है, तो debit करेंगे cash को धियां दीजिए, interface करेंगे, accept करेंगे, यह हो गया, अब माल लिजे कि अगला यह बकाया है, यह हमको दे रहे हैं एक मई को, तो 15-2020 कर देते हैं, एक मई में आगए, अब यहाँ पर देखिए capital account आ रहा है, तो capital account तो हमको यहाँ चाहिए नहीं, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए राजु डी, तो यही था वो आदमी जिसका 900 रुपिया और बकाया है, त आपको देने की जरुवत ही नहीं, तो इस तरीके से आपको entry pass करनी है, यहोग की बात समझ में आ गई होगी, cash और यह सब का चक्कर क्यों है, यह दिक्कत होती है, तो अगर वीडियो पसंद आया, तो share करें, thank you for watching this video.